Hello everyone, welcome to I F S. I hope you all are fine. तो जितने भी हमारे I I T jam B T के एस्पिरेंट्स हैं, I am hoping कि आप सब ने फॉर्म्स फिल कर दिए हैं I I T jam के। एग्ज़ाम होने वाली है सेकेंड ऑफ फेब्रुवरी की। बच्चों, जिन आई आई टीज़ में अवेलेबल है हमारा I I T jam biotechnology का कोर्स, उसकी मैं कुछ खास इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेके आई हूँ। डेली हम लोग एक आई I T के बारे में डिस्कशन करेंगे। अगर आपको वहाँ पहुँचना है तो आपको थोड़ा पता होना चाहिए कि वहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं और कितने सीट्स अवेलेबल है, क्या वहाँ का फ़ीस स्ट्रक्चर होता है। All these things you must be knowing. तो जानते हैं आज के सेशन में I I T Bombay के बारे में ऑल these information. पहला इन्फॉर्मेशन, कितने नंबर ऑफ सीट्स है I I T Bombay इस साल, कितने सीट्स अलॉट कर रहा है, कितने सीट्स प्रोवाइड कर रहा है by this I I T JAM B T examination. तो बच्चों, अगर हम बात करते हैं नंबर ऑफ सीट्स की, तो आप देख सकते हो ध्यान से, for doing masters in biotechnology, अगर आप I I T Bombay से मास्टर्स करना चाहते हो तो total of thirty five seats they are giving. तो ये बहुत एक अच्छा नंबर है बच्चों, याद रखना है। I I T Bombay is one of the best institute to do your masters there. तो यहाँ पे थर्टी फाइव सीट्स अवेलेबल है। And if you are interested in this M S C P H D dual degree, तो आपको यहाँ पे एनवायरमेंटल साइंस एंड इंजीनियरिंग ये ऑप्शन भी मिल रहा है और इसके लिए तीन सीट्स अवेलेबल है। इन डिटेल यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन भी बताया गया है कैटेगरी वाइज कि जो थर्टी फाइव सीट्स है, फोर्टीन सीट्स जनरल में है, four seats E W S, nine O B C. तो प्लीज़ याद रखें कि अगर आप किसी कैटेगरी में आते हो तो उसके सर्टिफिकेट्स वगैरह सारे बना के रख लें, ये आपको बहुत काम आएगा for the further admission process and everything. ठीक है, यहाँ पे बहुत बच्चों के सवाल होते हैं कि हमारे बी एस सी में ये सब्जेक्ट है चलेगा क्या, वो है चलेगा क्या। तो याद रखना है बच्चों, they have said any branch, any branch any subject वाले बच्चे भी एग्ज़ाम दे सकते हैं और वो यहाँ पे आई I T में जा सकते हैं। But if they want to go for the dual degree option, in that case they have mentioned कि आपका जो बैचलर्स है उसमें सब्जेक्ट बायोलॉजी का होना चाहिए, बायोटेक्नोलॉजी, केमिस्ट्री, मैथ्स, फिजिक्स, ठीक है, कम से कम दो साल तक, and any one of the other four subjects for at least one year. ठीक है, तो आप लोगों का बायोलॉजी तो होना ही चाहिए, उसके अलावा जो चार सब्जेक्ट्स मेंशन किए गए हैं उसमें से कम से कम एक सब्जेक्ट तो हमारा और होना चाहिए कम से कम एक सेमेस्टर में, mathematics for at least one semester year. तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। अगर आपके ये सब्जेक्ट्स रहे हैं तो आप लोग ये डुअल डिग्री वाला ऑप्शन भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। If you are sure कि मुझे पी एच डी करनी ही है या करना ही है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे जा सकते हो।
Next, what is the academic fee structure? ठीक है, तो जितने भी हमारे एमएससी एंट्रेंस के एस्पिरेंट्स हैं जिनको iit bombay जाना है, ये उनका जो इन्फॉर्मेशन है मैं आपके लिए लेके आई हूँ। अब ये चीज़ें थोड़ी बहुत चेंज हो सकती है जब नेक्स्ट एडमिशन राउंड आएगा, बट ज़्यादा कुछ मेजर चेंज इसमें नहीं होगा। ओके, तो what are the fees they are expected to be paid? First of all दो कैटेगरीज है, एक में है जनरल एंड ओबीसी और एक आपको नज़र आ रहा है S C S T and P D category. First they have distributed the fees into three sections, तीन सेक्शंस में है। हॉस्टल फीस जो है वो थोड़ा अलग है इसके अलावा। तो यहाँ पे एक तो एडमिशन फ़ी बोला गया है, स्टूडेंट वेलफेयर फंड बताया गया है जो टेन थाउजेंड, जो दोनों के लिए कॉमन है, ठीक है, जो दोनों के लिए कॉमन आपको नज़र आ रहा है। जो रिजर्व्ड कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यूजुअली ट्यूशन फ़ी ज़ीरो होती है, बाकी फ़ीस आपको भी पे करना होगा, पर जो ट्यूशन फ़ी रह, फ़ी रहता है वो अक्सर आई आई टीज़ में ज़ीरो रखा गया है for the S C S T P D category student. तो the tuition fee for general category and O B C it is eight seven five zero, बाकियों के लिए वो ज़ीरो है। तो देखा जाए तो tuition fee, registration fee, examination fee, gymkhana fee, student benevolent fund है, स्टूडेंट एक्सीडेंट इंश्योरेंस फंड है, मेडिकल फ़ी है, ये सारी चीज़ें मिला के फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है फॉर the general और O B C candidates and it is seven three five zero for the S C S T P D candidates. Apart from that कुछ डिपॉजिट्स बताए गए हैं, ये आपको सिर्फ देना है और ये आपको रिफंड हो जाएगा। ठीक है, सिक्योरिटी डिपॉजिट, जैसे हम कोई चीज़ अगर रेंट पे भी लेते हैं तो आपको डिपॉजिट देना पड़ता है। अगर आप उसको कुछ डैमेज करोगे तो फिर आपको डिपॉजिट कट करके मिलेगा, बट अगर आपने इस चीज़ों का सही से ध्यान रखा है तो आपको ये सारे पैसे रिफ़ंड हो जाएंगे। तो जब आप एडमिशन लोगे इस टाइम पे आपको कुछ डिपॉजिट देने होंगे, जैसे एक है आपका institute security deposit, one you have is the library security deposit. Suppose आपने कोई बुक ली है वहाँ से और आपसे वो बुक गुम हो गई तो डिपॉजिट में से वो पैसे काटेंगे। अगर आपने बुक को सही तरीके से लौटाया है पूरे साल भर में तो आपको सारे पैसे वापस दे दिए जाएंगे। ठीक है, तो देखा जाए तो ये आपको सिक्स थाउजेंड डिपॉजिट करना है जो आपको रिफ़ंड हो जाएगा if you are in your best behaviour, आपने कुछ भी वहाँ पे किसी भी तरीके से कोई लॉस नहीं किया है। तो देखा जाए तो जो टोटल फ़ी है A section, B section and C section में it is thirty one thousand six hundred for the general और O B C students and it is approximately twenty three three fifty for the S T S S C S T P D category. ठीक है, सो, ये एक बात ध्यान रखना है। उसके अलावा एक और चीज़ बताई गई है बच्चों, वो होता है कंटिन्यूएशन फ़ी।
अगर आप अपना मास्टर्स कर रहे हो और किसी कारणवश अगर आप मास्टर्स नहीं कंटिन्यू कर पा रहे हो, आपको ब्रेक चाहिए है वहाँ से, तो आप थोड़ा टेम्परेरी ब्रेक ले सकते हो, आप विड्रॉ कर सकते हो अपना एडमिशन को वहाँ से। बट अगर आपको लगता है कि मैं एक साल के बाद मास्टर्स मुझे कंटिन्यू करना है, तो आपको वहाँ पे कंटिन्यूएशन फ़ी भरना पड़ेगा per semester. You will have to pay three thousand rupees per semester. And of course they have mentioned here that they can revise the fee structure. तो they can, उनकी मर्ज़ी है, अगर उनको लगता है कि कुछ चेंज करना चाहिए इनमें से, तो कुछ अमाउंट आपका थोड़ा बहुत माइन्यूट कम ज़्यादा हो सकता है। हॉस्टल फीस की जो इन्फॉर्मेशन है वो इनकी वेबसाइट पे ही आपको मिल जाएगी, तो आप ये इन्फॉर्मेशन वहाँ से ले सकते हो। So this is the academic fee structure. Okay, so study very hard, okay, study hard because बढ़िया प्लेसमेंट्स आपका यहाँ पे वेट कर रहे हैं, ठीक है। So if you are targeting this I I T JAM B T examination, बच्चों एक आखिरी लाइव बैच हम लेके आ रहे हैं आप सभी के लिए। बैच स्टार्ट होने वाला है थर्टीएथ ऑफ सितंबर से। इस बैच के अंदर कंप्लीट बायोटेक्नोलॉजी का सिलेबस आपको करवाया जाएगा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स भी आपको करवाया जाएगा। तो ये एक आखिरी बैच है जो I I T JAM twenty five को टारगेट करने वाला है। अगर आपकी प्रिपरेशन हुई है, थोड़ा बहुत पेंडिंग है, आपको समझना है कि और क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, तो इस बैच में एनरोल करके आप अपनी पूरी प्रिपरेशन कर सकते हो। इस लाइव कोर्स में आपको live lectures, recorded sessions, D P P, Sunday test, everything you will be getting here. तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही बढ़िया टाइम है कि कुछ महीने बचे हैं और इन मंथ्स के अंदर हम लोग कंप्लीट रिविजन करने वाले हैं, कंप्लीट प्रिपरेशन करने वाले हैं for the I I T JAM two thousand twenty five. याद रखना है थर्टीएथ सितंबर, आपका प्रोमो कोड है I F S thirty, जिससे आपको मिल सकता है थर्टी परसेंट ऑफ। तो आपको यूज़ करना है बच्चों promo code which is I F S thirty और आप इस बैच में एनरोल कर सकते हो at a very minimal price. Plus if you want more information about examinations like I I T JAM, C U E T, GAT B, चाहे वो सिलेबस हो, पेपर पैटर्न हो, एनालिसिस हो, पी वाई क्यूज़ हो, everything, every little detail is available on our website. तो जाके आप ये सारी इन्फॉर्मेशन को ज़रूर एक्सेस करें। Okay, so I hope this is clear to everyone. See you all soon. Have a great day and very happy learning to all.